पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान देश के आर्थिक और राजनीतिक मंच पर बुरी तरह से विफल साबित हुए हैं। आलम यह है कि उनके प्रधानमंत्री बनने के बाद से पाकिस्तान को सबसे बुरे दिन देखने को मिले हैं। देश की विपक्षी पार्टियाँ लगातार उन्हें हर मोर्चे पर विफल साबित कर रही है। सेना के साथ उनके रिश्ते बहुत अच्छे नहीं है। अब तो यह आवाज़ें आ रही है कि सेना कहीं न कहीं इमरान के समकक्ष किसी दूसरे चेहरे को राजनीतिक मंच पर लाने की कोशिश कर रही है। गौरतलब है कि इमरान खान ने पाकिस्तान की कमान अगस्त 2018 में संभाली थी। उससे पहले ही नवाज़ शरीफ को देश की सुप्रीम कोर्ट ने अयोग्य घोषित किया था। उस समय कहा जा रहा था कि सेना नवाज़ से नाखुश थी, इसलिए इमरान के कंधों पर चढ़कर सत्ता पर काबिज होना चाहती थी। ये इसलिए भी एक सच्चाई है क्योंकि पाकिस्तान में सेना किसी भी सरकार को बनाने और गिराने में सबसे अहम ज़िम्मेदारी निभाती है। इमरान खान जब सत्ता में आए थे तो उन्होंने एक नया पाकिस्तान बनाने का जो वादा किया था, आज वह ज़मीनी हकीकत से कोसों दूर है। इमरान खान के प्रधानमंत्री बनने के बाद देश में महँगाई की दर बेतहाशा बढ़ी है। खाने पीने की ज़रूरी चीज़ें 2018 के मुकाबले कई गुना बढ़ चुकी है। साल 2016 में देश में मुद्रास्फीति की दर दो पॉइंट छियासी फ़ीसदी थी, जो इमरान खान के प्रधानमंत्री बनने के बाद 2018 में तीन पॉइंट छियानवे फ़ीसदी हो गई। 2019 में यही बढ़कर छः पॉइंट छिहत्तर फ़ीसदी हो गई थी। 2019 के अंत में ये दर इमरान खान से इस तरह बेकाबू हुई कि 2020 की पहली तिमाही में ही 11 फ़ीसदी पार हो गई थी। ये महज कुछ आंकड़े नहीं है जो इमरान खान की उन नीतियों को गलत नहीं ठहराते हैं जो उन्होंने बनाई, बल्कि उस सच्चाई को भी उजागर कर रहे हैं जिनका खामियाजा पाकिस्तान आज भुगत रहा है। नया पाकिस्तान बनाने का वादा करने वाले इमरान खान के कार्यकाल में देश अपने पाँव पर खड़ा होने के बजाय अपने ही घुटनों पर टिक गया। उनके इस कार्यकाल में देश का सकल घरेलू उत्पाद भी इस कदर धड़ाम हुआ कि माइनस या ऋणात्मक हो गया। आंकड़े बताते हैं कि जिस वक्त नवाज़ शरीफ को कोर्ट ने हटाया और इमरान ने देश की सत्ता को अपने हाथ में लिया, उस वक्त देश की जीडीपी पाँच पॉइंट छप्पन फ़ीसदी थी, जो वर्ष 2014 के बाद सबसे बेहतर स्थिति में थी। लेकिन उनके सत्ता पर काबिज होने के अगले ही वर्ष यानी 2019 में ये तीन पॉइंट उनतीस फ़ीसदी हो गई। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।